प्रडाम बच्चों आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है बच्चों जब हमने ये पुस्तक शुरू की थी तो हमने बात करी थी भ्याशा और व्याकरन की व्याकरन क्या था व्याकरन उन नियमों के बारे में हमें बताता है बोलते भी है और लिखते भी है तो बच्चों भाशा अशुद और शुद कैसे होती है इसके बारे में आज चर्चा करेंगे हम पाठ संख्या बारह में अशुद्धी शोधन, correction of common errors, समान्य रूप में हम कहां पर तुटियां करते हैं मात्रा गलत लगा देते हैं, छोटी की जगा बड़ी बड़ी की जगा छोटी लगा दे आधे शब्द लिखने होते हैं तो हम पूरे शब्द लिख देते हैं या फिर हम समझ के लिखने में गड़बड़ी कर देते हैं, अब एक उधारन देती हूं आपको बहुत मज़ेदार, यदि हमने लिखा खाली जगा भरो, यदि गलती से किसी बच्चे ने यह वाक्य में भा को पूरे उपर उसके उपर पूरी रेखा खीच दी, तो क्या बन गया? तो इसलिए बच्चों बहुत आवश्यक है कि हम लिखते समय ध्यान दें कि हम कहां तुर्टियां कर रहे हैं, इस पार्ट के अंदर हम आपको दो तरहां की तुर्टियों के बारे में बताएंगे शब्दों की तुर्टियां और वाक्य की तुर्टियां आए सबसे पहले देखते हैं शब्दों को किस प्रकार हम अशुद लिखते हैं और किस प्रकार हमें शुद लिखना जाहिए शुद शुध घंदू हिन्दू बिंदू बिंदू प्रभू किर्पा कृidente कृप ति ढूंकि क्योंकि वाए सो शक्ति शक्ति बिमisuरी बिमारी सुन्य शून्य पती, पति, पत्नी, पत्नी, चिन, चिन, प्रीक्षा, परीक्षा, रमायन, रामायन, पुरुस्कार, पुरस्कार, कृप्या, कृपया, बजार, बाजार, रितु, रितु, उज्वल, उज्वल, प्रश्न, प्रश्न, त्योहार त्योहार, पुज्य, पूज्य, इकाई, इकाई, अध्यन, अध्यन, आशीरवाद, आशिरवाद, शलोक, शलोक, जूट, जूट तो देखा बच्चों आपने, हम अपनी रोज की वर्तनी में कितनी अशुधियां कर देते हैं, आये चलिए बात करते हैं, वाक्य बनाने में अशुधियों की, आपके पुस्तक में दी गई इस तालिका को अब हम ध्यान से पढ़ेंगे, और हम समझेंगे कि किस प्रकार हम उसके प्राण निकल गया, मैंने एक गाना, गाना है, मुझे एक गीत गाना है, लड़कियां छट में खेल रही हैं, लड़कियां छट पर खेल रही हैं, क्रिश्न के अनेको नाम है, क्रिश्न के अनेक नाम है धोबी कपड़े धो रहा है मेरे को आज घर जाना है मुझे आज घर जाना है आप लोग कहां खेल रहे हो पिताजी सो रहा है सरिता गाना गाता है सरिता गाना गाती है बैल घास खाती है आकाश पर तारे निकल आए मुझे गरम करके दूद दीजिये वे हमारे आदर्निये हैं हम गाउ जा रहा हूँ मैं गाउ जा रहा हूँ तुम्हारे कपड़ा गंदे है पेड से पत्ते गिरते है ये मेरा स्कूल है ये है मेरा स्कूल है ये तुम्हारे खिलोने हैं ये तुम्हारे खिलोने हैं तो बच्चों इस पाठ में आपने समझा शब्दों और वाक्यों में किस प्रकार से हम कैसी कैसी तुटियां करते हैं और कैसे हम उनका सुधार कर सकते हैं तो आशा करते हैं आज हमारे साथ ये समझने के बाद आप अन्यवाद